हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल Engineering Guruji में। आज के इस वीडियो में हम लोग pin Bush coupling के बारे में जानेंगे। Pin Bush coupling का साइज क्या होता है, मैक्सिमम स्पीड कितना है, gap setting कितना में करना है, बोर कितना करा सकते हैं, सारा हम लोग हर एक मॉडल के हिसाब से जानेंगे। तो वीडियो बहुत नॉलेजेबल होने वाला है दोस्तों। अगर चैनल में नए हैं और इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। दोस्तों चैनल का मेंबरशिप अभी तक अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो तुरंत जाकर चैनल का मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मेंबर्स के लिए स्पेशल वीडियो अपलोड हो चुके हैं दोस्तों। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट, वीडियो में बने रहिएगा अंत तक। ये कुछ साइज होते हैं दोस्तों pin Bush coupling के, मॉडल के साथ साइज भी लिखा हुआ रहता है, जैसे कि के बी सी वन, ठीक है। ये के बी सी वन साइज का जो pin Bush coupling रहता है, इसको कितना मैक्सिमम स्पीड पे आप रन कर सकते हैं, तो इसको आप लोग इकसठ सौ आर पी एम में मैक्सिमम रन कर सकते हैं। बोर साइज जो इसका मिनिमम बोर साइज है दोस्तों वो बारह पॉइंट सेवन एम एम है, मैक्सिमम बोर साइज twenty eight M M है। और नंबर ऑफ pin Bush, इस पर कितने pin Bush लगे हुए रहते हैं, तो इस पर तीन pin Bush लगे हुए रहते हैं। और इस Coupling का जो gap है वो आप लोगों को तीन एम एम में सेट करना है दोस्तों। और Coupling का जो ओडी रहता है वो नाइन्टी फाइव एम एम रहता है और हब का जो ओडी रहता है दोस्तों वो फोर्टी एम एम रहता है। अब चलते हैं दूसरे मॉडल में के बी सी टू। जो के बी सी है दोस्तों ये मॉडल है और जो टू है वो साइज है, pin Bush coupling का साइज है। अब के बी सी टू के बारे में जानते हैं हम लोग। इसका जो मैक्सिमम रनिंग स्पीड रहता है दोस्तों, आर पी एम जो रहता है वो इक्यावन सौ आर पी एम में आप इसको रन कर सकते हैं। मिनिमम बोर साइज इसका जो है इसका भी ट्वेल्व पॉइंट सेवन है। बोर साइज जो है इसका थर्टी एम एम है। नंबर ऑफ पिन्स जो है होते हैं, नंबर जो नंबर ऑफ pin Bush जो होते हैं वो फोर लगे हुए रहते हैं। gap इस पे जो सेट करना है इस पे भी तीन एम एम का gap सेट करना है। और Coupling का जो ओडी है दोस्तों वो एक सौ चौदह एम एम है और हब का जो ओडी है वो फोर्टी टू एम एम होता है दोस्तों। के B C two A model का भी जान लेते हैं हम लोग। के बी सी टू ए जो मॉडल है इसका मैक्सिमम जो स्पीड रहता है दोस्तों वो चौवालीस सौ स्पीड में चलेगा, ये चौवालीस सौ आर पी एम में चलेगा। बोर साइज जो होता है इसका मिनिमम बोर साइज है सोलह एम एम और मैक्सिमम जो बोर साइज है इसमें आप लोग फोर्टी टू एम एम का मैक्सिमम बोर साइज कर सकते हैं। नंबर ऑफ pin Bush जो है वो सिक्स लगे हुए रहते हैं इस पर। और ये वाले मॉडल में भी आप लोगों को तीन एम एम का gap सेट करना है। Coupling का जो ओडी रहता है दोस्तों इस पर भी एक सौ तीस एम एम का Coupling का ओडी रहता है और हब का जो ओडी रहता है दोस्तों वो सिक्सटी एम एम का हब का ओडी रहता है दोस्तों। अब समझते हैं के बी सी थ्री के बारे में। के बी सी थ्री जो रहता है इसको हम लोग मैक्सिमम स्पीड छत्तीस सौ आर पी एम में हम लोग इसको चला सकते हैं ये वाले मॉडल के Coupling को।
बोर साइज जो होता है मिनिमम बोर साइज इसका भी 16 एम एम है, मैक्सिमम बोर साइज 48 एम एम है। नंबर ऑफ pin Bush इस पर लगे हुए रहते हैं चार दोस्तों, चार pin Bush लगे हुए रहते हैं। गैप इस पर आपको मेंटेन करना है, फाइव एम एम का गैप मेंटेन करना है दोनों Coupling के बीच में। Coupling का जो ओडी रहता है 160 एम एम रहता है दोस्तों, और हब का जो ओडी रहता है वो 68 एम एम रहता है दोस्तों। अब चलते हैं के बी सी फोर की ओर। के बी सी फोर जो मॉडल का pin Bush coupling रहता है दोस्तों, उसको मैक्सिमम आर पी एम आप लोग तीन हज़ार में रन कर सकते हैं। बोर साइज जो है मिनिमम बोर साइज 20 एम एम है और मैक्सिमम बोर साइज 65 एम एम है। नंबर ऑफ pin Bush इस पर चार या छः लगे हुए हो सकते हैं और इस पर भी आप लोगों को फाइव एम एम का गैप सेट करना है दोस्तों। Coupling का जो ओडी रहता है इसका एक सौ इक्यानवे एम एम रहता है और हब का जो ओडी रहता है दोस्तों वो 90 एम एम रहता है दोस्तों। अब चलते हैं दूसरे मॉडल में K B C four A. K B C four A जो मॉडल का pin Bush coupling है दोस्तों, इसको भी आप लोग तीन हज़ार आर पी एम में रन कर सकते हैं। मैक्सिमम स्पीड जो है इसका तीन हज़ार रखना है। बोर साइज मिनिमम इसका भी ट्वेंटी एम एम होगा, बोर साइज मैक्सिमम इसका सिक्सटी फाइव एम एम आप लोग कर सकते हैं। नंबर ऑफ pin Bush इस पर भी चार या छः लगे हुए हो सकते हैं दोस्तों। मिनिमम गैप आपको पाँच एम एम का इस पर भी मेंटेन करना है। Coupling का जो ओडी होगा इसका एक सौ इक्यानवे एम एम होगा और हब का जो ओडी है दोस्तों वो नाइन्टी एम एम होगा दोस्तों। अब चलते हैं के बी सी फाइव मॉडल में। के बी सी फाइव मॉडल का जो pin Bush coupling है इसको आप लोग छब्बीस सौ आर पी एम में रन कर सकते हैं मैक्सिमम। इसका बोर साइज जो रहता है मिनिमम बोर साइज 25 एम एम कर सकते हैं और मैक्सिमम बोर साइज 75 एम एम कर सकते हैं। नंबर ऑफ pin Bush इस पर छः लगे हुए रहते हैं और इसका भी गैप आप लोग पाँच एम एम में मेंटेन करना पड़ेगा दोस्तों। इसका जो स्टैंडर्ड गैप रहता है वो फाइव एम एम रहता है। Coupling का ओडी इसका जो रहता है दो सौ पच्चीस एम एम रहता है और हब का जो ओडी रहता है दोस्तों वो एक सौ पाँच एम एम रहता है दोस्तों। अब चलते हैं के बी सी सिक्स मॉडल की ओर। के बी सी सिक्स मॉडल का जो pin Bush coupling है इसको मैक्सिमम आप लोग तेईस सौ आर पी एम में रनिंग कर सकते हैं, तेईस सौ आर पी एम में दोस्तों। और बोर साइज इसका minimum bore size forty five M M, maximum bore size ninety five M M होता है। नंबर ऑफ pin Bush इस पे लगे हुए हो सकते हैं आठ, दस या बारह। आठ pin Bush लगे हुए हो सकते हैं, दस या बारह pin Bush लगे हुए हो सकते हैं दोस्तों। इस पे भी आपको गैप सेट करना है फाइव एम एम का और Coupling का ओडी इसका रहता है दो सौ चौवन एम एम और हब का जो ओडी रहता है दोस्तों वो एक सौ पैंतीस एम एम होता है दोस्तों। अब चलते हैं अगले मॉडल की ओर। अगला मॉडल है K B C six A. K B C six A को आप लोग मैक्सिमम जो स्पीड है इसका दोस्तों तेईस सौ आर पी एम में इसको रन कर सकते हैं। Bore size minimum bore size forty five M M कर सकते हैं, मैक्सिमम बोर साइज 95 एम एम आप लोग कर सकते हैं दोस्तों। नंबर ऑफ pin Bush इस पर भी आठ, दस या बारह pin Bush आप लोगों को देखने को मिलेगा।
गैप इस पर भी आप लोगों को सेट करना है फाइव एम एम का दोस्तों। Coupling का ओडी इसका भी दो सौ चौवन एम एम का होता है और हब का जो साइज है दोस्तों वो एक सौ पैंतीस एम एम का होता है दोस्तों। अब के बी सी सिक्स बी के बारे में जानते हैं। के बी सी सिक्स बी जो मॉडल का pin Bush coupling रहता है दोस्तों, उसको भी आप लोग मैक्सिमम आर पी एम तेईस सौ में रनिंग कर सकते हैं दोस्तों। बोर साइज मिनिमम 45 mm होता है, मैक्सिमम बोर साइज 95 mm कर सकते हैं। इस पर भी नंबर ऑफ pin Bush जो लगे हुए रहते हैं आठ, दस या बारह हो सकते हैं। गैप आप लोगों को पाँच एम एम में सेट करना है। Coupling का जो ओडी है दोस्तों वो दो सौ चौवन एम एम है और हब का जो ओडी है वो एक सौ पैंतीस एम एम होता है दोस्तों के बी सी सिक्स बी मॉडल के Coupling में दोस्तों। अब समझते हैं अगले मॉडल को के एन बी सी सेवन। यहाँ पे थोड़ा सा इसका मॉडल चेंज हो जाता है दोस्तों। के एन बी सी और सेवन जो है इसका साइज है और इसको आप लोग मैक्सिमम जो स्पीड है इसका आरपीएम जो है उन्नीस सौ पचास है। मिनिमम बोर साइज 60 एम एम रख सकते हैं दोस्तों, मैक्सिमम बोर साइज 115 एम एम रख सकते हैं। नंबर ऑफ pin Bush इस पर बारह लगे हुए रहते हैं और इसको भी आप लोगों को पाँच एम एम का गैप सेट करना है दोनों Coupling के बीच में। और Coupling का जो ओडी रहता है इसका दो सौ नब्बे एम एम रहता है और हब का जो ओडी रहता है वो एक सौ सत्तर एम एम रहता है दोस्तों। अब समझते हैं के N B C seven A ये वाला मॉडल का जो pin Bush coupling है दोस्तों, इसको आप लोग उन्नीस सौ आर पी एम मैक्सिमम में रनिंग करा सकते हैं। इसका मिनिमम बोर साइज 60 एम एम आप लोग कर सकते हैं, मैक्सिमम बोर साइज 120 एम एम कर सकते हैं। नंबर ऑफ pin Bush की बात करें तो इस पर चौदह pin Bush लगा हुआ रहता है दोस्तों और गैप इस पर आप लोगों को पाँच एम एम का सेट करना है। और Coupling का जो ओडी है इसका तीन सौ एम एम है और हब का जो ओडी है दोस्तों वो वन एट्टी एम एम होता है दोस्तों। अब समझते हैं के एन बी सी एट के बारे में। के N B C eight model का जो pin Bush coupling है उसको आप लोग अठारह सौ पचास आर पी एम में रनिंग करा सकते हैं। मिनिमम बोर साइज 65 एम एम है, मैक्सिमम बोर साइज 130 एम एम कर सकते हैं। नंबर ऑफ pin Bush इस पर सोलह लगे हुए रहते हैं दोस्तों और इसको गैप आप लोग दोनों Coupling के बीच में फाइव एम एम का गैप सेट कर सकते हैं। Coupling का ओडी जो रहता है वो तीन सौ दस एम एम रहता है और हब का ओडी जो है दोस्तों वो एक सौ पंचानवे एम एम रहता है दोस्तों। अब समझते हैं के N B C eight A के बारे में। इसको आप लोग सोलह सौ पचास मैक्सिमम आर पी एम में रन करा सकते हैं। मिनिमम बोर इस पर भी आप लोग सिक्सटी फाइव एम एम का कर सकते हैं। मैक्सिमम बोर इस पर आप लोग एक सौ पैंतीस एम एम का कर सकते हैं। नंबर ऑफ pin Bush की बात करें तो अठारह pin Bush इस पर लगे हुए रहते हैं। गैप आप लोगों को फाइव एम एम में सेट करना है और Coupling का जो ओडी है इस मॉडल का वो है तीन सौ चालीस एम एम और हब का जो ओडी है वो है दो सौ एम एम दोस्तों। अब समझते हैं हम लोग के N B C eight B के बारे में। इस मॉडल के Coupling में आप लोगों को पंद्रह सौ नब्बे आर पी एम में इसको रनिंग कराना है। मिनिमम बोर साइज सत्तर एम एम रखना है, मैक्सिमम आप लोग एक सौ चालीस एम एम बोर इसका करा सकते हैं। नंबर ऑफ pin Bush की बात करें तो बारह pin Bush इस पर लगे हुए रहते हैं और इस पर गैप आप लोगों को सिक्स एम एम का सेट करना है दोस्तों। और Coupling का जो ओडी रहता है दोस्तों वो तीन सौ साठ एम एम रहता है और हब का जो ओडी रहता है वो दो सौ दस एम एम रहता है दोस्तों।
अब समझते हैं हम लोग दोस्तों K N B C nine model के बारे में। के एन बी सी नाइन जो रहता है इसको आप लोग चौदह सौ सत्तर आर पी एम में रनिंग करा सकते हैं। इसका मिनिमम जो बोर साइज रहता है वो 80 एम एम रहता है दोस्तों। मैक्सिमम बोर साइज 150 एम एम करा सकते हैं। और नंबर ऑफ pin Bush की बात करें तो इस पर तेरह pin Bush लगे हुए रहते हैं दोस्तों। और इसका भी दोनों Coupling के बीच का जो गैप है वो सिक्स एम एम में सेट करना है। और Coupling का जो ओडी रहता है दोस्तों वो तीन सौ नब्बे एम एम रहता है और हब का जो ओडी रहता है वो दो सौ पच्चीस एम एम रहता है दोस्तों। तो ये pin Bush coupling का पूरा डिटेल्स था। आप मॉडल का हिसाब से मैक्सिमम स्पीड को पता कर सकते हैं, मिनिमम बोर साइज को पता कर सकते हैं, मैक्सिमम बोर साइज को पता कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात आप लोग गैप सेटिंग के बारे में भी जान सकते हैं कि कौन से मॉडल के pin Bush में कितना गैप रखना है। ये बहुत ज़्यादा पता होना चाहिए दोस्तों एक फिटर को। तो वीडियो कैसा लगा comment करके जरूर बताइएगा। अगर इस वीडियो से आपको कुछ भी अच्छा सीखने मिला, नॉलेज मिला तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।